हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कल अपन ने sea star के डाइजेस्टिव सिस्टम की एलिमेंट्री कैनाल के बारे में पढ़ा था। एलिमेंट्री कैनाल में कौन कौन से भाग होते हैं, क्या इनकी संरचना होती है, इसके बारे में अपन अध्ययन कर चुके हैं। कौन कौन सी इसकी डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती हैं, पाइलोरिक पाइलोरिक और कार्डियक स्टमक में क्या डिफरेंस होता है और दोनों का कार्य क्या है, इसके बारे में अपन अध्ययन कर चुके हैं। आज अपन sea star भोजन के रूप में क्या ग्रहण करता है और उसका feeding mechanism क्या है, किस प्रकार से वो भोजन लेता है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। sea star एक बहु असनी मांसाहारी जंतु है, अर्थात ये नॉन वेजिटेरियन है। समुद्र जल में पाए जाने वाले mollusc, crabs, barnacles, worms, sea urchin, oyster अन्य छोटे जीवों को ये खाना पसंद करता है। कभी कभी ये छोटी छोटी मछलियों और डैमेज्ड डेड एनिमल्स के पार्ट को भी खाता है। sea star बड़े आकर्षक ढंग से भोजन को ग्रहण करता है तथा उसे पचाता है। शिकार को भुजाओं और नालपादों द्वारा पकड़ा जाता है तथा उपयुक्त स्थिति में रोक लिया जाता है। क्लैम और अन्य द्विकपाटी जंतुओं को यह जिस प्रकार खोल कर खाता है, यह जानना एक रोचक घटना है। इसका जो feeding mechanism है वो एक इन्वर्टिब्रेट जीव होते हुए भी अपने आप में एक विशिष्ट प्रकार का है। ये पहले धीरे धीरे क्लैम के ऊपर रेंगता है और उसके ऊपर चारों ओर अपने शरीर का एक आवरण बना लेता है और अपने नालपादों को दोनों कवच कपाटियों पर इस प्रकार चिपकाता है कि क्लैम का अधर सिरा ठीक इसके मुख के सामने स्थित हो जाता है। इसके पश्चात यह क्लैम की शक्तिशाली अभिवर्तनी पेशियों द्वारा कसकर बंद दोनों कपाटियों को अलग करने का प्रयास करता है। इस प्रकार की सहायता के लिए भुजाओं के सिरों पर स्थित नालपाद आधार तल से चिपके रहते हुए कपाटियों को खोलने के लिए खिंचाव उस समय तक निरंतर लगाया जाता है जब तक क्लैम की अभिवर्तनी पेशियाँ थककर ढीली नहीं पड़ जाती।
क्योंकि अभिवर्तनी पेशियाँ अधिक समय तक लगातार कॉन्ट्रैक्शन की स्थिति में नहीं रह सकती है। क्योंकि ये छोटा जीव है तो इसकी जो मस्कुलर स्ट्रक्चर है या मस्कुलर जो भी इसका संगठन है, उसमें इतनी बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन रिट्रैक्शन की क्रिया नहीं पाई जाती है, जिससे कि ये भोजन को लंबे समय तक जकड़े रह सके। अंत में जब कपाटी खुल जाती हैं तो सागर sea star क्लेम की प्रवार गुहाइकाओं में अपने जठरांगमी आमाशय को पलटकर उसे खा जाता है। जठरांगमी आमाशय कार्डियक स्टमक इसका रिवर्स होकर उस Food पार्टिकल को ग्रहण कर लेता है। अब अपन डाइजेशन, उसका अवशोषण और उसका बहिर्त्याग इगेशन किस प्रकार होता है इसके बारे में अध्ययन करते हैं।